हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग और कैसे चल रही है आपकी स्टडी? आप में से जो भी बच्चे NEET 2024 का प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके मन में एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन आ रहा है कि सर हमारा examination NTA conduct कराने वाला है या NMC conduct कराने वाला है। देखो बच्चों, इस वीडियो में मैं कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको नहीं बताने वाला हूं, बट कुछ ऐसे फैक्ट्स बताने वाला हूं जिसके बेस पे आपको क्लियर हो जाएगा कि आपका NEET NTA conduct कराएगा या NMC conduct कराएगा। सबसे पहली बात कि 2019 से पहले तक सीबीएसई NEET को conduct कराता था और 2017 तक तो NTA नाम का कोई कुछ था ही नहीं। 2017 में ही ऐसा न्यूज आया कि आने वाले दिनों में अब सीबीएसई NEET examination conduct नहीं कराएगी और National Testing Agency का गठन किया जा रहा है, नेशनल, National Testing Agency बनेगा जो कि ये जिम्मेवारी लेगा। तो 2017 में ये क्लियरेंस होने के बाद 2019 से होना स्टार्ट हुआ, मतलब 2018 का examination हुआ और 2019 का examination हुआ। एक सेशन पहले ही ये कंफर्म हो गया था। अपकमिंग examination जो 2018 का था वो NTA conduct नहीं कराया, 2019 से NTA ने conduct कराना स्टार्ट हुआ था। और ये डिसाइड कब हो गया? 2017 में ही डिसाइड हो गया था, 2017 में ही न्यूज़पेपर में आ गया, हर जगह ये डिसीजन आ गया था। सिमिलरली अगर अपन बात करें, मान लो National Testing Agency के अलावा किसी और एजेंसी को भी NMC ऑथराइज्ड बनाता है तो भी 2024 में तो NTA ही conduct कराएगा, ये सेशन में लागू होने वाला नहीं है। ये इतने बड़े एग्जामिनेशंस होते हैं, ऑफलाइन examination, जिसमें सबसे ज्यादा बच्चे बैठते हैं, तो इतने बड़े लेवल का examination तुरंत किसी भी एजेंसी को गठन करके और उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दिया जा सकता है। ऐसा नहीं होगा कि रातों रात कान में जाके और उसको बोल देगा कि ये आप एक टेस्टिंग एजेंसी बन जाओ और आप examination conduct कराना स्टार्ट कर दो। नहीं, अगर NMC कुछ ऐसा डिसीजन लेता भी है और NTA को चेंज करता है तो भी ये मिनिमम 2025 में पॉसिबल है, 2024 में पॉसिबल नहीं है। तो आप बेहिचक बिना परेशानी के स्टडी करते रहें, NTA ही आपका examination conduct कराने वाला है और जैसा आपका examination पैटर्न आता रहा है 2022-23 में, उसी टाइप का आपका पैटर्न फिर से आएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव था, आपको यहाँ से हेल्प मिला तो वीडियो को लाइक और एक कमेंट प्यारा सा जरूर कर देना। Wish you all the best.